उत्तरप्रदेश के साजहापुर के जिला जेल में बंद महिला कैदी जम कर डांस करती हुई नजरा रही है दर्शल जेल में बंद एक महिला बंदी ने जेल में अपने बच्चे को जन्म दिया है जिसके बाद जेल में बंद महिलाओं ने खुशी मनाते हुए जेल के अंदर जम कर डांस किया जेल के अंदर हुए बच्चे के जन्म के बाद जेल प्रशासन के अधिकारियों ने जेल में बंद सभी बच्चों और महिलाओं को गिफ्ट दिये जेल प्रशासन की तरफ से जेल में जन्मे नवजात बच्ची को भी धेर सारे खिलों ने तोफे में दिये गए बता दें कि साजापुर की जिला जेल में बंद महला बंदी संगीता ने जेल के अंदर एक बच्ची को जन्म दिया है जिसके बाद जेल में बंद महिलाओं ने बच्ची के जन्म पर खुशियां मनाती हुए जेल के अंदर ही जम कर डांस किया जेल में बंद सभी महिलाओं ने धोलक और मजीरा भी बचाया जेल में बंद महला बंदियों ने जेल में जनमी बच्ची की नजर उतारी और उसे काचल भी लगाया इस खुशी के मौके पर जेल प्रशासन ने सभी बंदि महलाओं की बच्चों को तोफे में चॉकलेट, बिस्कुट, चिप्स, कुरकुरे और फ्रूटी और मिठाईयां भी बाटी तो आप भी देखिए ये वीडियो कारगार में निरुद महलाबंदी संगीता के विगत दिनों करन्या पैदा हुई जिसकी विसे इस रूप से देखवाल की जा रही है जच्चा और बच्चा दोनों का विसे दियान रखा जा रहा है साथी साथ आज बिनाग 1492 को उक्त बच्ची का चटी का समारो आई किया गया उक्त समारो का आयोजन वाथम बैस महला संगठन के पदादिकारी गढ़ों के सहयोग से किया गया बच्ची को और मा को दोनों को ही नए बस्त्र खिलोने और अन्निखाद सामिगरी बैट की गई तका सभी महला बंदियों और अन्निखाद सामिगरी बैट की गई